गोरक्षा वै उससे जुड़े कुछ प्रश्ण प्राप्त हुए हैं पुछने वाले हैं श्रीमान मदन्दास जी, स्मृती जी, प्रमोत कुमार जी, डॉक्टर एके त्रिपाठी जी गाए के प्रश्ण पर मॉब लिंचिंग क्या उचित है गोरक्षा कैसे होगी गोरक्षा कानून लागू नहीं होते हैं गऊ तस्करों के होसले बहुत बड़े हुए हैं गऊ रक्षा करने वालों पर हमले होते हैं इन सब का क्या समाधान है गाय का कियों किसी भी प्रश्ण पर कानून हात में लेना, हियुँसा करना, तोड़फोड करना ये अत्यम्त अनुचित अपराध है और उस पर कड़ी कारवाई होनी चाहिए अपराधियों को सजा होनी परंतु गाये ये परंपरागत श्रद्धा का विशे तो है ही मानविंदू माना जाता है गाये मैं जानवरों का डॉक्टर हूँ मैं जानता हूँ उस शास्तर को उसके हवाले से कह रहा हूँ अपने देश के छोटे किसान जो बहुत संख्या में है उनके अर्थायाम का आधार गाये बन सकता है दूसरा कुछ नहीं बन सकता हूँ अनेक डंग से वो गाय उपकारी है अब सारी बते बाहर आ रही है इटू मिल्क की बात होती है पहले नहीं थी अब मालू हो गया विद्ञान तो गोरक्षा तो होनी चाहिए सम्विदान का भी मार्गदर्शक तत्व है तो उसका पालंग करना चाहिए लेकिन गोरक्षा केवल कानून से नहीं होती है गोरक्षा करने वाले देश के नागरी गाय को पहले रखे गाय को रखेंगे नहीं और खुला छोड़ देंगे तो उपदरो होगा जो गोरक्षा के बारे में आस्था पर प्रेटन लगता है इसलिए गो सम्वर्धन इसका विचार होना चाहिए गाय के जितने सारे उपयोग है सामान ने रोजमर्रा की जीवन में वो कैसे आज लागू किये जाए कैसे उसका ज्यान दिया जाए कैसे तकनिकी का उपयोग कर करके उसको घर-घर तक पहुचाया जाए इस पर बहुत लोग काम कर रहे हैं वो गोरक्षा की बात करते हैं वो लिंचिंग करने वालों में नहीं है वो समाज की भलाई के लिए काम कर रहे हैं सात्वी प्रकृति के लोग हैं केवल जंग के इस पर तुला है और भी अनेक लोग है अच्छी गोशाला है चलाने वाले भक्ती से चलाने वाले मुसल्मान भी अपने देश में बहुत जगह है तो इन सब लोगों को लिंचिंग के साथ कभी जोड़ना नहीं चाहिए उनके कारे को प्रुथान मिलना चाहिए क्योंकि वो अपने देश के सामान निवेक्ती के हित का काम है अपने देश की अर्थव यवस्था में एक बड़ा आधार साबित हो सकता है और इसलिए गोत असकर हमला करते हैं तो उसको भी अब लिंचिंग पर आवाज करते हैं और गोत असकर हमला करते हैं उस पर आवाज नहीं होती है यह दोगली प्रुद्थी छोड़ने चाहिए इन सबका समाधान यही है गाए के बारे में लोगों में जागरूती लाना उसके क्या-क्या उपयोग है हो रही है बढ़ रही है और सारी बाते आजकल कागजों में नमूध है वहिद्ञानिकों में शोध हुआ हैं उसके डॉक्मेंट सुपलब्द हैं और गोरक्षा का काम करने वाले लोग सात्विक प्रवूर्थी से इस एक काम को बढ़ा रहे हैं वो बढ़ेगा जो उपद्रवी तत्वा है उनके साथ जोड़कर इनको देखना नहीं इतना कर ले हम और समाज को जागरूत करें तो गोरक्षा का काम होगा देश का लाब होगा और गाय के सानिध्य का ये प्रत्यक्ष अनुभव है हाथों से गोशववा करने वाले की आपराधिक प्रोरु जाएगा ऐसा मुझे लगता है